Hello friends, welcome to our YouTube channel team Aman Chawla. आज हम कवर करने वाले हैं urban woods प्रोजेक्ट को, जो कि sushant golf city में लोकेटेड है। मिलते हैं इस एवी के बाद। ये urban woods का फेज़ वन है जो कि रेडी हो चुका है। स्ट्रक्चर जिसका पूरा रेडी है, फिनिशिंग वर्क चल रहा है साइट पे। ये अभी हम फेज़ वन को कवर कर रहे हैं, जिसका possession within next six to eight months मिल जाएगा। ये कॉरिडोर एरिया है, corridor six feet wide corridor है। एक फ्लोर पे सिक्स फ्लैट्स हैं। इसमें आपको two B H K and three B H K दोनों के ऑप्शन मिल जाएंगे। टू बी एच के में आपको one zero nine zero, eleven fifty and twelve fifty square foot के साइज़ अवेलेबल मिलेंगे। एंड थ्री बी एच के में फेज़ वन में fifteen hundred sixty square foot का साइज़ है। Phase one almost sold out है, बहुत कम यूनिट्स फेज़ वन में बची हैं। मैक्सिमम यूनिट कंपनी के पास इस समय फेज़ टू में बची है, जिसका पोजीशन ऑलमोस्ट डेढ़ से दो साल बाद है। ये सैम्पल फ्लैट है जो urban woods साइट पे ऑलरेडी रेडी है और ये अभी से नहीं, लगभग दो साल पहले से तीन साल पहले से रेडी कर रखी है कर रखा है कंपनी ने। ये eleven fifty square foot area में टू बी एच के का सैम्पल एक ये बनाया हुआ है कंपनी ने। किचन में ग्रेनाइट टॉप मिलेगा, सिंक मिलेगा, टैप मिलेगा, इंस्टेंट गीज़र मिलेगा और साथ में कभी-कभी बीच में स्कीम्स कंपनी निकालती है जिसमें आपको मॉड्यूलर किचन के भी ऑप्शंस मिलते हैं। एक टू बी एच के में एक अच्छे साइज़ का किचन है, ऑलमोस्ट सिक्सटी फीट साइज़ का ये किचन एरिया है और साथ में सर्विस बालकनी है। और सर्विस बालकनी वैसे तो मैं थोड़ी छोटी कहूँगा, लेकिन इतनी है कि आपकी वॉशिंग मशीन बहुत आराम से आ जाएगी। अब हम चल रहे हैं मास्टर बेडरूम की तरफ। ये मास्टर बेडरूम है, ऑलमोस्ट बारह बाई ग्यारह का आ, अंदर का आपको रूम एरिया मिलता है और साथ में वार्डरोब स्पेस अलग से मिलता है। वार्डरोब स्पेस जो है वो छोटे बेडरूम जो साइज़ हैं, one zero nine zero square foot वाला जो बेडरूम का साइज़ है उसमें वार्डरोब का स्पेस एक बेडरूम में मिलेगा, एक बेडरूम में नहीं मिलेगा। लेकिन इलेवन फिफ्टी ऑनवर्ड्स में हर बेडरूम में वार्डरोब स्पेस हर रूम में दिया हुआ है।
इस यूनिट का जो सबसे बड़ा मुझे हाईलाइट लगा वो लगा ये वाली बालकनी, जो कि इस बेडरूम से भी कनेक्टेड है। और ये जितना भी टाइल पोर्शन आप देख रहे हो सिर्फ ये बालकनी है, क्योंकि ये ग्राउंड फ्लोर पे सैंपल बना है तो अलग से कुछ गार्डन एरिया दिख रहा होगा, लेकिन जितना भी ये टाइल वाला पोर्शन है इतना एरिया बालकनी का है। और ये बालकनी ड्राइंग रूम से भी कनेक्टेड है और इस बेडरूम से भी, और बहुत अच्छी और बड़ी बालकनी है। वुडन फ्लोरिंग मिलेगी आपको इस मास्टर बेडरूम में। बाथरूम ऑलमोस्ट फिनिश मिलेगा। ये ये बाथरूम जो है ये सिर्फ इस बेडरूम से कनेक्टेड है और एक वॉशरूम अलग से है जो लॉबी जो कॉमन है, जो बेडरूम सेकंड बेडरूम से भी एक्सेस कर सकते हैं और लॉबी से भी एक्सेस कर सकते हैं, डाइनिंग एरिया से। एक अच्छे साइज़ का टू बी एच के के हिसाब से एक अच्छे साइज़ का वॉशरूम है ये। ये सेकंड रूम है जो लगभग ग्यारह बाय साढ़े ग्यारह के एरिया में आएगा आपका। इसमें भी वार्डरोब स्पेस अलग से मिलेगा। इस बेडरूम में भी अटैच बालकनी है, तो आप घर में किसी भी टाइम आप बालकनी को एक्सेस, कभी भी जिस भी रूम में आप हो, आपको एक नेचुरल एयर या नेचुरल सनलाइट मिलती रहेगी। ये ये बालकनी का साइज़ भी बहुत अच्छा है। अप्रॉक्सीमेटली लेंथ में अगर मैं बात करूं तो लगभग बारह या चौदह फीट की लेंथ की ये बालकनी है। विड्थ भी लगभग चार फीट की वाइड होगी। तो ये अच्छी बालकनी है टू बी एच के के स्टैंडर्ड से। इस वॉशरूम की मैं बात कर रहा था जो कि अलग से बाहर से एक्सेस करना पड़ेगा इसको, और जो डाइनिंग और ड्राइंग रूम एरिया है वहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं, तो कॉमन है ये, कोई गेस्ट आते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हो आप, और जो सेकंड बेडरूम है उससे बाहर से भी इसको यूज़ किया जा सकता है। प्रेजेंटेशन देखा जाए तो बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन इंटीरियर्स किया है कंपनी ने इस सैम्पल में। अब ये है एक्चुअल यूनिट जो एक्चुअल साइट पे बन रहा है। मैंने सोचा पहले एक सैंपल दिखा के एक एक्चुअल भी दिखा देते हैं। और ये फिफ्टीन सिक्सटी स्क्वायर फुट का थ्री बी एच के है।
जनरली सैंपल को देख के आइडिया नहीं लग पाता है एक्चुअल यूनिट का, तो मैंने सोचा एक एक्चुअल जो बन रहा है वो भी दिखा देते हैं। वो अगर आप देख पा रहे होगे अंडर कंस्ट्रक्शन टावर जो है वो phase two of Urban Woods है। फेज़ वन में थ्री टावर्स हैं, फेज़ टू एक टावर अभी लगभग फर्स्ट फ्लोर पे होगा और एक टावर अप्रॉक्सीमेटली फिफ्थ या सिक्स फ्लोर पे काम चल रहा है। ये एक स्पेशियस बालकनी है थ्री बी एच के के हिसाब से, जो कि मेरे ख्याल से आप ड्राइंग रूम से भी एक्सेस कर सकते हैं और दूसरे बेडरूम से भी कनेक्टेड है। किचन एरिया है ये, किचन भी अच्छा स्पेशियस किचन है। दो स्लैब का जो ये कॉन्सेप्ट है ये बहुत अच्छा है और आजकल sushant golf city में जो भी प्रोजेक्ट्स अच्छे चल रहे हैं उसमें ये दो स्लैब वाला कॉन्सेप्ट आजकल बहुत इन है। जो साथ में सर्विस बालकनी है वो एक्चुअली दूसरे बेडरूम से भी आप एक्सेस कर सकते हो, तो एक बहुत बड़ी बालकनी आपको दिखती है जो कि अप्रॉक्सीमेटली चौदह फीट के आसपास होगी, लेकिन अगर मैं विड्थ की बात करूं तो छोटी है। और इस प्रोजेक्ट के ठीक सामने ही रिशिता मलबरी हाइट्स प्रोजेक्ट है जिसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। तो मैं इस बालकनी की बात कर रहा था, तो ये बालकनी की जो विड्थ है वो मुझे थोड़ी सी कम लगी वॉशिंग मशीन रखने के पॉइंट ऑफ व्यू से। और क्योंकि फ्रंट की बालकनी है, अगेन इस चीज़ को मैंने क्यारा में भी हाईलाइट किया था, अब फ्रंट की बालकनी में ही जिधर से एंट्रेंस है इस प्रोजेक्ट का उधर ही फेस करती है बालकनी। तो जो भी यूटिलिटी के हिसाब से कपड़े फैलाना या जो वॉशिंग मशीन है वो इसी में यूज़ होगा। इस बेडरूम के साथ में ये ड्रेसिंग एरिया भी मिलता है आपको। और फिर ये एंट्रेंस है वॉशरूम के लिए। लगभग दस बाय फाइव, लगभग पचास फीट का ये आपका वॉशरूम एरिया है और ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेटली छः फुट बाय अप्रॉक्सीमेटली चार छः बाय छः या छः बाय सात फीट का आपका ड्रेसिंग एरिया है। इस बेडरूम के साथ अलग से वार्डरोब एरिया मिलता है आपको। मैं जो ये फ्लोरिंग दिखाता हूँ, इस फ्लोरिंग से आ, मेरा कॉन्सेप्ट होता है टाइल ऑलमोस्ट दो बाय दो का टाइल होता है, तो आपको एग्जैक्ट आइडिया लग जाएगा कि कितना बड़ा रूम साइज़ या कितना बड़ा आपको बाथरूम साइज़ ये मिल रहा है। टाइल दिखाने का नीचे मुझे पर्पस सिर्फ इतना होता है, आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। किसी एरिया किसी प्रोजेक्ट को अगर आप विज़िट कर रहे हो तो आप प्रोजेक्ट विज़िट करके आप किसी से रूम साइज़ ना पूछें, बेहतर है कि आप नीचे जो टाइल है उस टाइल से कैलकुलेशन कर लें, तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि अंदर का स्पेस आपको कितना मिल रहा है उस आपके उस बेडरूम में या उस अपार्टमेंट में।
ये एक कॉमन वॉशरूम है जो थर्ड बेडरूम से बाहर से एक्सेस करेंगे और लॉबी से भी, ड्राइंग और डाइनिंग लॉबी से भी इसको एक्सेस किया जाएगा। मुझे बिल्ड क्वालिटी urban woods की बहुत अच्छी लगी, जो मटेरियल्स यूज़ कर रहे हैं वो बहुत अच्छे लगे। इस रूम में भी अलग से वार्डरोब स्पेस मिलता है। बालकनी और आपको हर बेडरूम में मिल रही है, चाहे वो शेयर्ड हो चाहे वो अलग हो। आपको नेचुरल सनलाइट या air flow throughout the day बना रहेगा। लेकिन इस रूम के साथ में जो बालकनी है वो लगभग चार फीट बाय दो या ढाई फीट की बालकनी, बहुत छोटी सी, नाम कि आप खड़े ही हो पाओगे, इतनी बड़ी बालकनी है, लेकिन है। बड़ी बात यह है कि आपको नेचुरल सनलाइट मिल रही है, आपको तीनों रूम्स में बालकनी है तो हवादार और सनलाइट हमेशा प्रॉपर आती रहेगी। डोर्स की क्वालिटी भी स्पेशली मुझे बहुत अच्छी लगी। तो बिल्ड क्वालिटी में तो बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है ये, लोकेशन में भी बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। ये मैंने थोड़ा जूम इन करके आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि कंस्ट्रक्शन जो है अभी फेज़ टू में चल रहा है बहुत तेज़ी से।
तो जैसा कि आपने इस प्रोजेक्ट को देखा, अब इसके थोड़े पॉजिटिव और निगेटिव दोनों की बात करते हैं। पॉजिटिव की अगर मैं बात करूं तो नंबर वन पॉजिटिव इसका लोकेशन है। ये इस लोकेशन में रिशिता मलबरी हाइट्स, कियारा और ओकस, जिन तीन प्रोजेक्ट से मैं इस प्रोजेक्ट को कम्पीट कर रहा हूँ, इसका कंपटीशन है, उसमें लोकेशन वाइज ये प्रोजेक्ट, ये और मलबरी हाइट्स दोनों उन्नीस बीस का फ़र्क है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन ये फार मच बेटर लोकेशन है कंपेयर टू ओकस या कियारा रेजिडेंसी। अगर मैं बात करूँ तो ये उन दोनों प्रोजेक्ट से अप्रॉक्सीमेटली एक किलोमीटर छह सौ से छह सौ मीटर से एक किलोमीटर पहले पड़ जाते हैं। तो यहाँ से Walmart, ISKCON temple, I T city और आपका जयपुरिया स्कूल, आप थोड़ा सा और पास हो जाते हो main entrance of Ansal Sushant Golf City से। दूसरा मुझे जो प्लस पॉइंट लगा कि स्ट्रक्चर रेडी हो चुका है, फिनिशिंग भी ऑलमोस्ट हो चुकी है। जैसा कि आपने वीडियो में देखा होगा, कुछ जगह फिनिशिंग चल रही है, कुछ जगह फिनिशिंग हो चुकी है। इस प्रोजेक्ट को बिल्डर ने दो फेजेस में बांट दिया था, phase one, phase two. Phase one का जो पोजीशन है वो within next six to eight months company offer कर देगी और फेज़ टू में अभी हालांकि डेढ़ से दो साल का टाइम लगेगा। तो फेज़ वन में अगर किसी को रेडी टू मूव यूनिट चाहिए तो लोकेशन भी अच्छी है, रूम साइजेस भी अच्छे हैं, अपार्टमेंट का साइज़ भी अच्छा है, कॉरिडोर भी लगभग छः फीट चौड़ा है, एक फ्लोर पे सिक्स यूनिट्स हैं। तो ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी, जो लिफ्ट की क्वालिटी, जो डोर्स की क्वालिटी जो ये बिल्डर यूज़ कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छी लगी। तो कंस्ट्रक्शन क्वालिटी एंड लोकेशन में तो इस प्रोजेक्ट का कोई जवाब नहीं है। अभी अगर मुझे निगेटिव्स की पर्टिकुलरली बात करनी हो तो निगेटिव्स में मुझे बस एक प्रॉब्लम है कि ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था लगभग दो हज़ार सोलह सत्रह के सत्रह के आसपास लॉन्च हुआ था।
उस समय से लेके अभी तक फेज़ वन कंप्लीट हुआ है। हालांकि कंस्ट्रक्शन थोड़ा स्लो है, थोड़ा सा तेज़ हो सकता था, तो इसीलिए बस मुझे ये डाउट डाउट नहीं बोलूँगा, लेकिन फेज़ टू को हो जाना चाहिए था अभी तक, या मैक्सिमम अगले एक साल तक दो हज़ार इक्कीस एंड तक दो फेज़ टू हो जाना चाहिए था। लेकिन अभी फेज़ टू का जैसा कि मैंने आपको अभी दिखाए थे दोनों टावर्स, अभी बिल्कुल इनिशियल स्टेज में है और अप्रॉक्सीमेटली अभी एक साल या आठ नौ महीना स्ट्रक्चर रेडी होने में और फिर उसके बाद एक साल लगभग फिनिशिंग वर्क में लग ही जाएगा। जो सिक्स टावर्स हैं ये बिल्कुल एक चारों तरफ से ऐसा वॉल टाइप का क्रिएट हो जाता है, तो जो बीच की यूनिट्स रहेंगी मुझे ऐसा लगता है कि उसमें धूप का शायद थोड़ा बहुत प्रॉब्लम रहेगा। जो मुझे एक और इसमें निगेटिव पॉइंट लगा वो ये था कि जो टू बी एच के है उसमें एक रूम में आपको वार्डरोब का स्पेस नहीं मिलता है। तो अगर वार्डरोब का स्पेस नहीं मिल रहा है तो आपको जब भी आप कोई वार्डरोब रखोगे या आप कैसे भी उसको बनवाओगे तो वो जो आपका रूम का एरिया ग्यारह बाय ग्यारह का रूम का जो एरिया है, ग्यारह बाय बारह का जो रूम का स्पेस मिल रहा है उसमें आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, because वो आपका जो मेन एरिया है उसको कारपेट एरिया को हैम्पर करेगा, because वो वार्डरोब का space at the end of the day चाहे किड्स रूम हो या कोई भी रूम हो उसमें आपको एक वार्डरोब स्पेस तो एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो होनी चाहिए, वो इसमें मिसिंग थी। बाकी ओवरऑल अगर मुझे बात करनी हो तो लोकेशन में टेन ऑन टेन, आपका जो बिल्ड क्वालिटी है उसमें टेन ऑन टेन, जो पोजीशन टाइम है वो बेटर हो सकता था, वो उसमें थोड़ा सा डिले है तो उसमें I would say ten seven out of ten. और बाकी जो रूम साइजेस हैं वो बहुत बढ़िया है, कॉरिडोर का साइज़ बहुत अच्छा है, build quality is very good. जो लेकिन जो वार्डरोब स्पेस अगर बिल्डर कुछ एक इस तरीके से प्लानिंग करते हैं कि टू बी एच के में हर रूम में वार्डरोब स्पेस निकल आता तो ज़्यादा बेटर होता। और बालकनीज भी इनफैक्ट इनकी एक एडिशनल ऐड करना चाहूँगा, बालकनीज भी बहुत अच्छे साइज हैं। जनरली इस रेंज के प्रोडक्ट में जहाँ साठ लाख में थ्री बी एच के या चालीस पचास लाख में टू बी एच के आ रहा हो, वहाँ बालकनीज में बिल्डर कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। यहाँ पे बालकनी का जो साइज़ है उसमें बिल्डर ने बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। तो थम्स अप फॉर this. तो उम्मीद करता हूँ मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगला मैं अगले वीडियो में मैं ऋषिता मलबरी हाइट्स को कवर करूँगा और उसके प्रोज एंड कॉन्स को भी हम कवर करेंगे। Thank you so much. मेरे चैनल को फॉलो प्लीज़ करें और वीडियोस को लाइक करें।